मुस्कुराइए, क्योंकि मुस्कुराहट आपके दांतों को सांस लेने देता है। सही कह रही हूँ, मैं उन लोगों की तकलीफ समझ सकती हूँ जिन्हें दांतों की ज़रा भी परेशानी है। यकीन मानिए, एक मुस्कान से इंसान की शारीरिक और मानसिक सेहत का अंदाज़ा हो जाता है। इसलिए मैंने आपको लास्ट दो एपिसोड में Oil Pulling जैसी क्रिया के बारे में डिटेल में बताया है। इन दोनों वीडियोस का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है।
Dental Talk इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए तथा लाइक और शेयर कीजिए। दांतों की बीमारियों से मुक्त स्वस्थ जीवन जिए।
आप सभी की अच्छी हेल्थ की कामना करते हुए मैं Dr. Chaitali आज के एपिसोड में आप सभी को Oil Pulling के बारे में आपको ये बताने वाली हूँ कि किन किन बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए। मुंह में पैदा होने वाले बैक्टीरिया को ख़त्म कर मुंह की सफाई के लिए Oil Pulling का इस्तेमाल किया जाता है। Oil Pulling में विभिन्न तरह के तेलों का इस्तेमाल करके शरीर की अन्य दिक्कतों को भी दूर किया जाता है। इसमें तिल का तेल, सूरजमुखी का तेल, नारियल का तेल इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि मैंने पहले भी बताया है, इन सभी तेलों को मिलाकर मुंह में कुला किया जाता है और बाद में ब्रश किया जाता है। लेकिन हम आपको बता दें कि Oil Pulling के अपने भी कुछ नुकसान हैं जो शायद ही आपको सूट न करे। इस प्रोसेस में ये भी संभव है कि तेल की कुछ मात्रा आपकी सलाइवा यानी कि लार के साथ आपके पेट में चली जाए और Oil Pulling का सबसे पहला नुकसान यही है। दरअसल ये तेल अगर पेट में जाता है तो इसका डाइजेशन काफ़ी मुश्किल हो जाता है और आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है। फिर आपके सिर में दर्द भी पैदा होता है, जिसे आम भाषा में सिर चढ़ना कहते हैं। एक रिसर्च के अनुसार अगर आप Oil Pulling करते समय तेल को निगल जाते हैं तो आपको पेट दर्द, दस्त लगना, पेट में ऐंठन होना, बुखार आना या फिर सिर दर्द होने जैसी परेशानी हो सकती है। इसीलिए ध्यान रखें कि Oil Pulling करते समय आप गलती से भी ऑयल को अंदर न निगलें। जब भी आप Oil Pulling करने वाले हो, एक बार इस बारे में ज़रूर सोच लें। खराब तेल हो सकता है हानिकारक। खराब तेल से कुल्ला करने से आपको बहुत सारे नुकसान हो सकते हैं, इसलिए बेहतर क्वालिटी वाला ऑर्गेनिक ऑयल ही इस्तेमाल करें। बच्चों के लिए हानिकारक। बच्चे तेल निगल सकते हैं तो गलत ट्रैक में यानी कि रेस्पिरेटरी ट्रैक में यानी कि श्वसन तंत्र में भी ये तेल जा सकता है, जिससे लिपोइड निमोनिया हो सकता है। इसलिए व्यूअर्स, बच्चों को दांत स्वस्थ रखने के लिए उन्हें दिन में दो बार ब्रश करने की आदत बनाइए, Oil Pulling न कराइए। कई लोग ऐसा मानते हैं कि तेल का कुल्ला करने से जबड़े का दर्द कम होता है, इससे जबड़े के दर्द का इलाज नहीं होता है। आपको बता दूं कि इससे आपको थोड़ी देर के लिए राहत ज़रूर मिल सकती है, लेकिन पूरी तरह से राहत मिलना असंभव है। बहुत से लोगों को नारियल के तेल से, सरसों के तेल से और किसी अन्य तेल से एलर्जी होती है। अगर आपको भी इस तरह की कोई तेल से एलर्जी है तो आप Oil Pulling बिल्कुल भी ना करें। इस तेल का इस्तेमाल करने से उनको शरीर और चेहरे पर फोड़े, फुंसी और मुहासे आने लगते हैं। बहुत से लोगों के शरीर पर छोटे-छोटे दाने आने लगते हैं।
अगर आपको तेल से एलर्जी है तो आप इसका इस्तेमाल न करें। कुछ लोग ऐसा मानते हैं कि Oil Pulling हो गई दांतों की सफाई, लेकिन Oil Pulling ब्रश करने या दातुन करने का ऑप्शन बिल्कुल नहीं है। दांतों को कोने-कोने से साफ करने के लिए आपको ब्रश तो करना ही पड़ेगा। Oil Pulling करने से कुछ लोगों को मुंह का स्वाद बिगड़ जाता है और हाँ, हो सकता है कि Oil Pulling करने के बाद जब आप खाना खाएं तो आपको खाने का कोई भी स्वाद न लगे, इसलिए खाना खाने से ठीक पहले आपको Oil Pulling नहीं करना है। उम्मीद करती हूँ कि आपको Oil Pulling की सीरीज़ पसंद आई होगी और अब आपको Oil Pulling क्या है, उसके फ़ायदे, नुकसान, साइड इफ़ेक्ट्स और प्रिकॉशंस के बारे में अब पूरी जानकारी मिल गई होगी। इससे संबंधित कोई और जानकारी के लिए आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।